नमस्कार, भारतवाणी से मैं कविता स्वागत करती हूँ आप सबका श्री शिव महापुराण संपूर्ण पाठ के अंतर्गत द्वितीय रुद्रसंहिता के सृष्टिखंड से आठवें अध्याय में। आज के अध्याय में है ब्रह्मा और विष्णु को भगवान शिव के शब्दमय शरीर का दर्शन। पिछली बार शिव का प्राकट्य हुआ था स्तंभ के रूप में और ब्रह्मा और विष्णु दोनों अपने अपने सिरों में खोजते घूमते रहे, ढूंढते रहे, किंतु रहस्य नहीं समझ पाए उस स्तंभ का। तो चलिए प्रारंभ करते हैं आज का पाठ और जानते हैं कि कैसे हुए ब्रह्मा और विष्णु को शिव के शब्दमय दर्शन। ब्रह्मोवाच एवं तयोर्मुनिश्रेष्ठ दर्शनं काङ्क्षमाणयोः विगर्वयोश्च सुरयोः सदा नौ स्थितयोर्मुने। दयालुरभवच्छम्भुर्दीनानां प्रतिपालकः गर्विणां गर्वहर्ता च सर्वेषां प्रभुरव्ययः। तदा सम्भवत् तत्र नादो वै शब्दलक्षणः। ओमोमिति सुरश्रेष्ठात् सुव्यक्तः प्लुतलक्षणः। किमिदं त्विति सञ्चित्य मया तिष्ठन्महास्वनः। विष्णुः सर्वसुराराध्यो निर्वैरस्तुष्टचेतसा। लिङ्गस्य दक्षिणे भागे तथा पश्यत् सनातनम्। आद्यं वर्णमकाराख्यं मुकारं चोत्तरे ततः। मकारं मध्यतश्चैव नादमन्ते अस्य चोमिति। सूर्यमण्डलवद्दृष्ट्वा वर्णमाद्यं तु दक्षिणे। उत्तरे पावकप्रख्यं मुकारं ऋषिसत्तम। शीतांशुमण्डलप्रख्यं मकारं तस्य मध्यतः।
तो ब्रह्मा जी बोले, मुनिश्रेष्ठ नारद, इस प्रकार हम दोनों देवता गर्व रहित हो निरंतर प्रणाम करते रहे। हम दोनों अर्थात ब्रह्मा और विष्णु, ब्रह्मा अपना ही एक वृत्तांत सुना रहे हैं अपने पुत्र नारद को। तो कहते हैं कि हम दोनों के मन में एक ही अभिलाषा थी कि इस ज्योतिर्लिंग के रूप में प्रकट हुए परमेश्वर प्रत्यक्ष हमें दर्शन दे। दोनों के प्रतिपालक अहंकारियों का गर्व चूर्ण करने वाले तथा सबके प्रभु अविनाशी शंकर हम दोनों पर दयालु हो गए। और उस समय वहाँ उन सुरश्रेष्ठ से ओम ओम ऐसा शब्द रूप नाद प्रकट हुआ, जो स्पष्ट रूप से प्लुत स्वर में सुनाई दे रहा था। जोर से प्रकट होने वाले उस शब्द के विषय में ये क्या है ऐसा सोचते हुए समस्त देवताओं के आराध्य भगवान विष्णु मेरे साथ संतुष्ट चित्त से खड़े रहे। वे सर्वथा वैरभाव से रहित थे इस समय। उन्होंने लिंग के दक्षिण भाग में सनातन आदिवर्ण आकार का दर्शन किया। तदनंतर उत्तर भाग में उकार का, मध्य भाग में मकार का और अंत में ओम इस नाद का साक्षात दर्शन किया। तो हे ऋषि श्रेष्ठ, दक्षिण भाग में प्रकट हुए आदिवर्ण आकार को सूर्यमंडल के समान तेजोमय देखकर उन्होंने उत्तर भाग में उकार वर्ण को अग्नि के समान देखा। हे मुनिश्रेष्ठ, इसी तरह उन्होंने मध्य भाग में मकार को चंद्रमंडल के समान देखा। तस्योपरि तदा पश्यच्छुद्धस्फटिकसुप्रभं तुरीयातीतममलं निष्कलं निरुपद्रवं निर्द्वन्द्वं केवलं शून्यं बाह्याभ्यन्तरवर्जितं सबाह्याभ्यन्तरे चैव बाह्यभ्यन्तरसंस्थितम्। आदि मध्यान्तरहितमानन्दस्यादिकारणं सत्यमानन्दममृतं परं ब्रह्म परायणं। कुत एवात्र सम्भूतः परीक्षावो अग्निसम्भवम्। अधो गमिष्याम्यनलस्तम्भस्यानुपमस्य च।
वेद शब्दो भयावेशं विश्वात्मानं व्यचिन्तय। तदा भवदृषिस्तत्र ऋषेः सारतमः स्मृतः। तेनैव ऋषिणा विष्णुर्ज्ञातवान् परमेश्वरं महादेवं परं ब्रह्म शब्दब्रह्म तनुं परम्। चिन्तया रहितो रुद्रो वाचो यन्मनसा सह अप्राप्य तन्निवर्तन्ते वाच्यस्त्वेकाक्षरेण सह। एकाक्षरेण तद्वाक्यममृतं परमकारणं सत्यमानन्दममृतं परं ब्रह्म परात्परम्। तो आगे कहते हैं ब्रह्मा जी कि तदनंतर उसके ऊपर शुद्ध स्फटिक मणि के समान निर्मल प्रभा से युक्त तुरीयातीत अमल निष्कल निरुपद्रव निर्द्वंद्व अद्वितीय शून्यमय बाह्य और आभ्यंतर के भेद से रहित बाह्याभ्यंतर भेद से युक्त जगत के भीतर और बाहर स्वयं ही स्थित आदि मध्य और अंत से रहित आनंद के आदि कारण तथा सबके परम आश्रय सत्य आनंद एवं अमृत स्वरूप परब्रह्म का साक्षात्कार किया। उस समय श्री हरि यह सोचने लगे कि यह अग्निस्तंभ यहाँ कहाँ से प्रकट हुआ है, फिर से हम इसकी परीक्षा करें। इस बार मैं इस अग्निस्तंभ के नीचे जाऊंगा। ऐसा विचार करते हुए श्री हरि ने वेद और शब्द दोनों के आवेश से युक्त विश्वात्मा शिव का चिंतन किया। तब वहाँ एक ऋषि प्रकट हुए जो ऋषि समूह के परम सारूप माने जाते हैं। उन्हीं ऋषि के द्वारा परमेश्वर श्री विष्णु ने जाना कि इस शब्द ब्रह्ममय शरीर वाले परम लिंग के रूप में साक्षात परब्रह्म स्वरूप महादेव जी ही यहाँ पर प्रकट हुए हैं। ये चिंता रहित अथवा अचिंत्य रुद्र हैं, जहाँ जाकर मन सहित वाणी उसे प्राप्त किए बिना ही लौट आती है। उस परब्रह्म परमात्मा शिव का वाचक एकाक्षर प्रणव ही है। वे इसके वाच्यार्थ रूप हैं, शब्द रूप हैं। उस परम कारण रित सत्य आनंद एवं अमृत स्वरूप परात्पर परब्रह्म को इस एकाक्षर के द्वारा ही जाना जा सकता है। एकाक्षरादकाराख्यात् भगवान् बीजको अण्डजः एकाक्षरादुकाराख्याद्धरिः परमकारणम्।
एकाक्षरान्मकाराख्यात् भगवान् नीललोहितः। सर्गकर्ता त्वकाराख्यो ह्युकाराख्यस्तु मोहकः। मकाराख्यस्तु यो नित्यमनुग्रह करो अभवत्। मकाराख्यो विभुर्बीजी ह्यकारो बीज उच्यते। उकाराख्यो हरिर्योनिः प्रधान पुरुषेश्वरः। बीजी च बीजं तद्यो निर्नादाख्यश्च महेश्वरः। बीजी विभज्य चात्मानं स्वेच्छया तु व्यवस्थितः। अस्य लिङ्गाद्भूद्बीजं मकारो बीजिनः प्रभोः। उकारयोनौ निक्षिप्तमवर्धत समन्ततः। सौवर्णमभवच्चाण्डमावेद्यं तदलक्षणम्। अनेकाब्दं तथा चाप्सु दिव्यमण्डं व्यवस्थितं। ततो वर्षसहस्रान्ते द्विधा कृतमजोद्भवम्। अण्डमप्सु स्थितं साक्षात् व्याघातेनेश्वरेण तु तथास्य सुशुभं हैमं कपालं चोर्ध्वसंस्थितं। जज्ञे स्या द्यौस्तत्परं पृथिवी पञ्चलक्षणा। तस्मादण्डाद्भवो जज्ञे ककाराख्यश्चतुर्मुखः। स स्रष्टा सर्वलोकानां स एव त्रिविधः प्रभुः। एवमोमोमिति प्रोक्तमित्याहुर्यजुषां वराः। यजुषां वचनं श्रुत्वा ऋचः सामानि सादरम्। एवमेव हरे ब्रह्म नित्याहो श्चावयोस्तदा।
तो आगे बोले ब्रह्मा जी कि प्रणव के एक अक्षर आकार से जगत के बीजभूत अंड जन्मा भगवान ब्रह्मा का बोध होता है। उसके दूसरे एक अक्षर उकार से परम कारण रूप श्री हरि का बोध होता है और तीसरे एक अक्षर मकार से भगवान नील लोहित शिव का ज्ञान होता है। आकार सृष्टि करता है, उकार मोह में डालने वाला है और मकार नित्य अनुग्रह करने वाला है।
मकार बोध्य सर्वव्यापी शिव बीजी यानी बीज मात्र के स्वामी हैं और आकार संज्ञक मुझ ब्रह्मा को बीज कहा जाता है। उकार संज्ञक श्रीहरि योनि है। तो प्रधान और पुरुष के भी ईश्वर जो महेश्वर हैं, वे बीजी, बीज और योनि भी हैं। उन्हीं को नाद कहा गया है। बीजी अपनी इच्छा से ही अपने बीज को अनेक रूपों में विभक्त करके स्थित है। इन बीजी भगवान महेश्वर के लिंग से आकार रूप बीज प्रकट हुआ, जो उकार रूप योनि में स्थापित होकर सब ओर बढ़ने लगा। वह सुवर्णमय अंड के रूप में ही बताने योग्य था। उसका अन्य कोई विशेष लक्षण लक्षित नहीं होता था। वह दिव्य अंड अनेक वर्षों तक जल में ही स्थित रहा। तदनंतर एक हजार वर्ष के बाद उस अंड के दो टुकड़े हो गए। जल में स्थित हुआ वह अंड अजन्मा ब्रह्मा जी की उत्पत्ति का स्थान था और साक्षात महेश्वर के आघात से ही फूट कर दो भागों में बंट गया था। उस अवस्था में ऊपर स्थित हुआ उसका सुवर्णमय कपाल बड़ी शोभा पाने लगा। वही द्युलोक के रूप में प्रकट हुआ तथा जो उसका दूसरा नीचे वाला कपाल था वही यह पांच लक्षणों से युक्त पृथ्वी है। उस अंड से चतुर्भुज ब्रह्मा उत्पन्न हुए जिनकी का संज्ञा है। वे समस्त लोकों के सृष्टा हैं। इस प्रकार वे भगवान महेश्वर ही अ, उ और म इन त्रिविध रूपों में वर्णित हुए। इसी अभिप्राय से उन ज्योतिर्लिंग स्वरूप सदाशिव ने ओम ओम ऐसा कहा। ये बात यजुर्वेद के श्रेष्ठ मंत्र कहते हैं। तो यजुर्वेद के श्रेष्ठ मंत्रों का यह कथन सुनकर ऋचाओं और साम मंत्रों ने भी हमसे आदर पूर्वक ये कहा कि हे हरे, हे ब्रह्मन, यह बात ऐसी ही है, यही सत्य है। ततो विज्ञाय देवेशं यथावच्छक्तिसम्भवैः मन्त्रैर्महेश्वरं देवं तुष्टाव सुमहोदयम्। एतस्मिन्नन्तरे अन्यच्च रूपम् अद्भुतसुन्दरं ददर्श च मया सार्धं भगवान् विश्वपालकः। पञ्चवक्त्रं दशभुजं गौरकर्पूरवन्नभं
मुने। नानाकान्तिसमायुक्तं नानाभूषणभूषितं महोदारं महावीरं महापुरुषलक्षणं तं दृष्ट्वा परमं रूपं कृतार्थो भून्मया हरिः। अथ प्रसन्नो भगवान् महेशः परमेश्वरः दिव्यं शब्दमयं रूपमाख्याय प्रहसंस्थितः। अकारस्तस्य मूर्धा हि ललाटो दीर्घ उच्यते। इकारो दक्षिणं नेत्रमीकारो वामलोचनम् उकारो दक्षिणं श्रोत्रमुकारो वाम उच्यते। ऋकारो दक्षिणं तस्य कपोलं परमेष्ठिनः। वामं कपोलं ऋकारो ऋनासा पुटे उभे। एकारश्चोष्ठ ऊर्ध्वश्च ह्यैकारस्त्वधरो विभोः। ओकारश्च तथा उकारो दन्तपङ्क्तिद्वयं क्रमा। अमस्तु तालुनि तस्य देवदेवस्य शूलिनः। कादिपञ्चाक्षराण्यस्य पञ्चहस्ताश्च दक्षिणे। चादिपञ्चाक्षराण्येवं पञ्चहस्तास्तु वामतः। टादिपञ्चाक्षरं पादास्तादि पञ्चाक्षरं तथा। पकार उदरं तस्य फकारः पार्श्व उच्यते। बकारो वामपार्श्वस्तु भकारः स्कन्ध उच्यते। मकारो हृदयं शम्भोर्महादेवस्य योगिनः। यकारादिसकारान्ता विभोर्वै सप्तधातवः। हकारो नाभिरूपो हि क्षकारो घ्राण उच्यते। एवं शब्दमयं रूपं गुणात्मनः। दृष्ट्वा तं मया सार्धं कृतार्थो भून्मया हरिः। तब इस तरह देवेश्वर शिव को जानकर श्री हरि ने शक्ति संभूत मंत्रों द्वारा उत्तम एवं महान अभ्युदय से शोभित होने वाले उन महेश्वर देव का स्तवन किया। इसी बीच में विश्व पालक भगवान विष्णु ने मेरे साथ एक और भी अद्भुत एवं सुंदर रूप को देखा। हे मुने, वह रूप पाँच मुखों और दस भुजाओं से अलंकृत था। उसकी कांति कर्पूर के समान गौर थी। वह नाना प्रकार की छटाओं से और भांति भांति के आभूषणों से विभूषित था। उस परम उदार महापराक्रमी और महापुरुष के लक्षणों से संपन्न अत्यंत उत्कृष्ट रूप का दर्शन करके मेरे साथ श्री हरि कृतार्थ हो गए। तत्पश्चात परमेश्वर भगवान महेश प्रसन्न होकर अपने दिव्य शब्दमय रूप को प्रकट करके हँसते हुए खड़े हो गए। ह्रस्व आकार उनका मस्तक और दीर्घ आकार ललाट। ह्रस्व आकार यानी अ, उनका मस्तक और आ उनका ललाट। इकार छोटी ई दाहिना नेत्र और ईकार बड़ी ई बायां नेत्र। उकार को उनका दाहिना और उकार को बायां कान बताया जाता है। छोटा ऊ दाहिना कान, बड़ा ऊ बायां कान। रिकार उन परमेश्वर का दायां कपोल है, री, और रिकार उनका बायां कपोल है। इसी तरह से री और री, ये उनकी नासिका के दोनों छिद्र हैं। एकार उन सर्वव्यापी प्रभु का ऊपरी ओष्ठ है, ए, और ए यानी एकार अधर है। ओकार तथा औकार, ओ औ, ये दोनों क्रमशः उनकी ऊपर और नीचे की दो दंत पंक्तियाँ हैं। अंग और अह उन देवाधिदेव शूलधारी शिव के दोनों तालु हैं। क आदि पाँच अक्षर उनके दाहिने पाँच हाथ हैं और च आदि पाँच अक्षर उनके बाएँ पाँच हाथ हैं। क ख ग घ ङ दाहिने पाँच हाथ और च छ ज झ ञ उनके बाएँ पाँच हाथ। फिर ट आदि और त आदि पाँच पाँच अक्षर यानी ट ठ ड ढ ण और त थ द ध न उनके दाहिने और बाएँ पैर हैं। पकार पेट है यानी प पेट है, फ दाहिनी पीठ है और ब बाईं पीठ। भकार यानी भ को कंधा कहा जाता है। मकार अर्थात म उन योगी महादेव शंभु का हृदय है। और फिर या से लेकर स तक, य र ल व श, श स
ये सात अक्षर सर्वव्यापी शिव की सात धातुएँ हैं। और आठवां ह, य ल व श श स ह, हकार को उनकी नाभि और क्षकार को नासिका कहा जाता है। क्षत्र ज्ञ में क्षकार नासिका है। तो इस प्रकार निर्गुण एवं गुण स्वरूप परमात्मा के शब्दमय रूप को भगवती उमा सहित देखकर श्री हरि मेरे साथ कृतार्थ हो गए। एवं दृष्ट्वा महेशानं शब्द ब्रह्म तनुं शिवं प्रणम्य च मया विष्णुः पुनश्चापश्यदूर्ध्वतः। ओंकार प्रभवं मन्त्रं कलापञ्चकसंयुतं शुद्धस्फटिकसङ्काशं शुभाष्टत्रिंशदक्षरं मेधाकारमभूद्भूयः सर्वधर्मार्थसाधकं गायत्री प्रभवं मन्त्रं सहितं वश्यकारकं चतुर्विंशतिवर्णाढ्यं चतुष्कलमनुत्तमम् अथ पञ्चसितं मन्त्रं कलाष्टकसमायुतम् आभिचारिकमत्यर्थं प्रायस्त्रिंशच्छुभाक्षरं यजुर्वेदसमायुक्तं पञ्चविंशच्छुभाक्षरं कलाष्टकसमायुक्तं सुश्वेतं शान्तिकं तथा त्रयोदशकलायुक्तं बालाद्यैः सह लिहितं बभूवुरस्य चोत्पत्तिवृद्धिसंहारकारणं वर्णा एकाधिकाः षष्टिरस्य मन्त्रवरस्य तु पुनर्मृत्युञ्जयं मन्त्रं पञ्चाक्षरमतः परं चिन्तामणिं तथा मन्त्रं दक्षिणामूर्तिसंज्ञकं ततस्तत्त्वमसीत्युक्तं महावाक्यं हरस्य च पञ्चमन्त्रास्तथा लब्ध्वा जजाप भगवान् हरिः। अथ दृष्ट्वा कलावर्णमृग्यजुः सामरूपिणम् ईशानमीशमुकुटं पुरुषाख्यं पुरातनम् अघोरहृदयं हृद्यं सर्वगुह्यं सदाशिवं वामपादं महादेवं महाभोगीन्द्रभूषणं विश्वतः पादवन्तं तं विश्वतोक्षिकरं शिवं ब्रह्मणो अधिपतिं सर्गस्थिति संहारकारणं तुष्टाव वाग्भिरिष्टाभिः साम्बं वरदमीश्वरं मया च सहितो विष्णुर्भगवान् स्तुष्टचेतसा।
तब इस प्रकार निर्गुण गुण स्वरूप परमात्मा के शब्दमय रूप को भगवती उमा सहित देख के श्री हरि ब्रह्मा सब कृतार्थ हो गए। तो शब्द ब्रह्ममय शरीरधारी महेश्वर शिव का दर्शन पाके मेरे साथ श्री हरि ने उन्हें प्रणाम करके पुनः ऊपर की ओर देखा। तो उस समय उन्हें पांच कलाओं से युक्त ओंकार जनित शुद्ध स्फटिक मणि के समान सुंदर अड़तीस अक्षरों वाले मंत्र का साक्षात्कार हुआ। पुनः संपूर्ण धर्म तथा अर्थ का साधक, बुद्धि स्वरूप अत्यंत हितकारक और सबको वश में करने वाला गायत्री नामक महान मंत्र लक्षित हुआ। वह 24 अक्षरों तथा चार कलाओं से युक्त श्रेष्ठ मंत्र है। पंचाक्षर मंत्र नमः शिवाय आठ कलाओं से युक्त है। अभिचार सिद्धि के लिए प्रयोग किया जाने वाला मंत्र तीस अक्षरों से संपन्न है, किंतु यजुर्वेद में प्रयुक्त मंत्र 25 सुंदर अक्षरों का ही है। यह आठ कलाओं से युक्त तथा सुश्वेत मंत्र है, जिसका प्रयोग शांति कर्म की सिद्धि के लिए किया जाता है। इस मंत्र के अतिरिक्त तेरह कलाओं से युक्त जो श्रेष्ठ मंत्र है, वह बाल, युवा और वृद्ध आदि अवस्थाओं में आने वाले क्रम के अनुसार उत्पत्ति, पालन तथा संहार का कारण रूप है। इसमें इकसठ वर्ण होते हैं। इसके पश्चात विष्णु ने मृत्युंजय मंत्र, पंचाक्षर मंत्र, चिंतामणि मंत्र तथा दक्षिणामूर्ति मंत्र को देखा। मृत्युंजय मंत्र हम जानते हैं, पंचाक्षर मंत्र भी हम जानते हैं। चिंतामणि मंत्र है क्षम्यो, केवल क्षम्यो, क्षमा प्रार्थना। तथा दक्षिणामूर्ति मंत्र है ओम नमो भगवते दक्षिणामूर्तये मह्यम मेधाम प्रयच्छ स्वाहा। इसके बाद भगवान विष्णु ने शंकर को तत्वमसि, वही तुम हो, यह महावाक्य कहा। इस प्रकार उक्त पंच मंत्रों को प्राप्त करके वे भगवान श्री हरि उनका जप करने लगे।
इसके पश्चात ऋग, यजुः, साम रूप वर्णों की कलाओं से युक्त ईशान, ईशों के मुकुट, पुरातन पुरुष, अघोर हृदय, मनोहर, सर्वगुह्य, सदाशिव, तांडव नृत्यादि कालों में वाम पाद पर अवस्थित रहने वाले, केवल अपने बाएँ पैर के ऊपर खड़े रहने वाले महादेव, महान सर्पराज को आभूषण के रूप में धारण करने वाले, चारों ओर चरण और नेत्र वाले, कल्याणकारी ब्रह्मा के अधिपति, सृष्टि स्थिति संहार के कारणभूत, वरदायक सांब महेश्वर को देखकर भगवान विष्णु प्रसन्न मन से प्रिय वचनों द्वारा मेरे साथ उनकी स्तुति करने लगे। तो इस प्रकार यहाँ पर श्री शिव महापुराण के अंतर्गत द्वितीय रुद्र संहिता के प्रथम खंड में सृष्टि उपाख्यान में शब्द ब्रह्म तनु वर्णन नामक आठवां अध्याय पूर्ण होता है। इति श्री शिव महापुराणे द्वितीयायां रुद्र संहितायां प्रथम खंडे सृष्टि उपाख्याने शब्द ब्रह्म तनु वर्णनम नाम अष्टमो अध्यायः। ॐ श्री सांब शिवाय नमः। जय भारत।